सो, दोस्तों ये है एक Modified Yamaha FZ और ये फ्यूल इंजेक्शन वाला मॉडल है और अभी आप लोग जो बाइक देख रहे हैं इसी बाइक को यहाँ पे मॉडिफाई किया है और इस बाइक को मॉडिफाई किया है लीनो मोटो कस्टम्स ने, जो कि one of the best modifier है। हालांकि ये इंडिया से बिलोंग नहीं करते हैं, ये बाहर से बिलोंग करते हैं, लेकिन लेकिन जब भी आप इनकी वर्क देखेंगे आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। मैंने इनके बहुत सारे वर्क ऑलरेडी अपने चैनल पे अपलोड किया है, अगर आप सभी लोग चाहते हैं देखना तो आप लोग directly Moto Mahal Lino moto custom search करेंगे तो आपको इनके बहुत सारे वीडियोज़ यहाँ पे मिल जाएंगे। सो, रही बात इस बाइक के बारे में, सो जैसे मैंने आपको दिखाई कि ये एक Yamaha FZ bike है और FZ bike का जो लुक है वो यहाँ पे अब कम्प्लीटली चेंज हो गया। जैसे कि इसको एक स्ट्रीट ट्रैकर या स्क्रैम्बलर के स्टाइल में कस्टमाइज़ किया है। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं बाइक की जो हाइट है अब बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो गई है, इसका फ्यूल टैंक चेंज हो गया है, इसी पीछे की सीट हो गई है, मतलब एक रॉ नेचर की बाइक लग रही है, जैसे होता है ना एक रॉ नेचर की बाइक, उस स्टाइल में इसको मॉडिफाई किया है। काफ़ी देखने में अलग लगती है बाइक, काफ़ी मस्कुलर है, इसका बिल्ड क्वालिटी भी देखेंगे तो काफ़ी अच्छा लगता है, स्पेशली जो इसकी हाइट है तो जो इंक्रीज़ हुई हाइट उसके चलते इस बाइक का जो लुक है वो डेफिनेटली यहाँ पे इंक्रीज़ हो गया है। सो इस वीडियो में मैं आप सभी को इसी बाइक के बारे में सारी जानकारी देने वाला हूँ। सो प्लीज़ हो सके तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और हो सके वीडियो को लाइक करके आप लोग जरूर जाएगा। सो, जो अगर हम बात करें इस बाइक के चेंजेस के बारे में, सो इसका बाइक का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चेंजेस यहाँ पे आप लोगों को देखने मिल रहा है वो है इसका फ्यूल टैंक। जो यहाँ पे जो फ्यूल टैंक है यूज़ किया गया है ये एक कस्टमाइज फ्यूल टैंक है और उसका आप लोग शेप भी देख सकते हैं, थोड़ा सा इसको ना एक एक पर्टिकुलर एंगल के स्टाइल, जैसे यामा का फ्यूल टैंक आता है मोटा मोटी उसके स्टाइल में यहाँ पे इसका फ्यूल टैंक बनाया गया है। ये एक प्योर कस्टमाइज फ्यूल टैंक है, ये कोई अलग किसी दूसरे बाइक का यहाँ पे नहीं लगाया है, इन्होंने कस्टमाइज़ करके इस फ्यूल टैंक को बनाया है और काफ़ी बड़ा फ्यूल टैंक है। अगर कंपेयर किया जाए पीछे के सीट से इस फ्यूल टैंक को तो चौड़ाई में भी बहुत चौड़ा है और लंबाई में भी काफ़ी ज़्यादा यह लंबा है। और उसमें आप लोग कलर टोन देखेंगे तो साइड में इसको एक सिल्वर फिनिश दिया है, उसके ऊपर स्ट्रिप्स दिए गए और ऊपर में यामा लिखा है और जो मिडिल पोर्शन है वो कंप्लीट यहाँ पे ब्लैक कलर से पेंट यहाँ पे किया गया है। उसके बाद में अगर बात करूँ फ्यूल टैंक के बाद तो इसका वो जो पीछे का फ्रेम है वो यहाँ पे अब कम्प्लीटली रीडिज़ाइन किया है। जैसे कि देख सकते हैं पीछे का जो फ्रेम होता है उसको बिल्कुल रिमूव करके बिल्कुल शॉर्ट सा बनाया है, काफ़ी छोटा सा है और काफ़ी ऊंचे प्लेस में इसको लगाया गया, मतलब इसके जो पीछे की हाइट है वो यहाँ पे डेफिनेटली इंक्रीज़ की गई है। और आप लोग देख सकते हैं पीछे के सीट भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे ऊँचा है, क्योंकि इसका जो फ्रेम की डिज़ाइनिंग ही की गई है वो कुछ इस तरह से की गई है, ऐसा लगता है कि काफ़ी ज़्यादा ये ऊँचा यहाँ पर सीट हो गया है। और आप लोग भी देख सकते हैं पीछे टायर और इसके सीट के बीच में जो गैप है वो अब यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा दिया गया है। पीछे में देख सकते हैं जो जस्ट सीट के नीचे यहाँ पे बैटरी का कंपार्टमेंट है, वहाँ पे इन ये बैटरी इन्होंने लगाई है। हालांकि बहुत सारे लोग इस तरह से क्या करते हैं, साइड पैनल लगा के बैटरी को छुपा देते हैं, पर इस बाइक में आपको बहुत क्लियरली इसकी बैटरी भी देखने मिल सक, मिल जा रही है। आप लोग साइड प्रोफाइल से देखिए, ऐसा देखने में तो लग ही रहा है कि पीछे का स्विंग आर्म थोड़ा सा और बड़ा होता, शायद इस बाइक का लुक मुझे लगता है और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। हालांकि यहाँ पे swing arm as it is मुझे लगता है उतना ही स्विंग आर्म है, लेकिन यहाँ पे जो पीछे के जो सीट इन्होंने इंक्रीज़ की है उसके कारण बाइक की हाइट यहाँ पर डेफिनेटली इंक्रीज़ हो गई है। पीछे का टायर भी अभी भी एग्जैक्टली आपके जो एफजी में आता है वही टायर है। सस्पेंशन सेटअप भी आप अगर आप लोग देखेंगे वही सस्पेंशन सेटअप है, लेकिन इसमें थोड़ा सा मॉडिफिकेशन किया गया है जिसके कारण यहाँ पे पीछे की हाइट यहाँ पे इंक्रीज हो गई है। अगर मैं बात करूँ इसके फ्रंट टायर और रियर टायर, दोनों ही टायर अभी भी आपकी आपकी Yamaha FZ के ही हैं। इवन इसके अलॉय व्हील अगर आप लोग देखेंगे वो भी FZ के हैं। इसके जो अगर आप लोग डिस्क ब्रेक सेटअप देखेंगे वो भी यहाँ पे FZ का ही रखा गया है। इंजन में यहाँ पे कोई भी चेंजेस वगैरह नहीं किया है, इंजन अभी भी स्टॉक है। इवन पीछे का आप लोग जो मडगार्ड वगैरह देखेंगे वो भी अभी भी Yamaha FZ का है। तो मोटा मोटी अगर हम लोग बात करें तो इसके जो ऊपर वाला ही जो फ्रेम फ्रेम पोर्शन है सिर्फ वही यहाँ पे अभी फिलहाल चेंज किया गया है। ये इसके कुछ इमेजेस आप लोग देखिए जो रॉ इमेजेस हैं, तो आप सभी लोग को और अच्छे से अंदाज़ा लग जाएगा कि इस बाइक में एग्जैक्टली क्या क्या चीज़ें चेंज की गई हैं। तो ओवरऑल मॉडिफिकेशन देखेंगे तो काफ़ी अमेजिंग है, एकदम हटके बाइक लग रही है। एक तरफ से बोल रहे हैं तो इसे KGF की बाइक होती है उसी स्टाइल में इसको यहाँ पे मॉडिफाई किया गया। हालांकि इस बाइक के जो फ्यूल टैंक नीचे काफ़ी सारे जो कंपोनेंट्स हैं उसको भी अभी अच्छे से इसको मैनेज करते हैं तो शायद इस बाइक का नीट जो लुक है वो काफ़ी ज़्यादा और भी यहाँ पे नीट एंड क्लीन यहाँ पे हो जाता। खैर सबका अपना अपना बजट होता है, सबके अपने अपने चॉइसेस होते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग इन्होंने यहाँ पे बाइक बनाई है। अगर मैं बात करूँ फेंडर्स के बारे में तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रंट में भी फेंडर इन्होंने नहीं रखा है, कोई भी फेंडर नहीं है, पीछे में भी कोई फेंडर नहीं है। तो इन केस अगर इसको बारिश वगैरह में आप लोग चलाएं तो डेफिनेटली आपको कीचड़ का सामना करना पड़ेगा। मैं ये इसीलिए बता रहा हूँ क्योंकि आप सभी लोग बार बार इस तरह के कमेंट ज़रूर करते हैं कि इसको कीचड़ में चलाएंगे तो बारिश में चलाएंगे तो किस तरह से कीचड़ हो जाएगा। तो ये जितनी भी बाइक्स होती है ये थोड़ा लुक के लिए होता है। आप ही खुद ही इमेजिन करिए जब इतनी इतनी ऊँची बाइक में आप लोग कहीं बैठ के जाएंगे तो आपका रिस्पॉन्स पब्लिक का कितना ज़्यादा अच्छा यहाँ पे आएगा। इस बाइक का जो हैंडल बार है वो भी अभी भी स्टॉक रखा गया है, हैंडल बार चेंज नहीं किया गया, लेकिन यहाँ पे जो फ्रंट हेडलैम्प है उसको यहाँ पे डेफिनेटली अपग्रेड किया गया है। यहाँ पे अब एक आफ्टर मार्केट राउंड सेल का हेडलैम्प का यूज़ किया गया है। बाइक के कलर पोर्शन की अगर हम लोग बात करें तो पीछे का जो engine base alloy wheel completely black है, जो शुरू से ब्लैक ही आता है, लेकिन ऊपर का जो फ्यूल टैंक है वो थोड़ा सिल्वर ब्लैक फिनिश में दिया है। और पीछे का जो इन्होंने सीट डिज़ाइन की है वो भी एक स्मॉल सीट है, सिंगल सीटर सीट है, उसको यहाँ पे इन्होंने एक लेदर का फिनिश दिया गया है। बाइक में थोड़ी सी और आ, अगर और अच्छे से हम लोग करवाना चाहें तो जो जो सीट का कलर है आ, सेम वही मेटल सेम वही मटेरियल का अगर हम लोग हैंड ग्रिप्स भी इस बाइक में लगाएं तो बाइक का लुक और भी झकास देखने में लगेगा। खैर आप सभी लोग का क्या कहना है, आप सभी लोग प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएगा। बाइक का हैंडल बार अभी भी यहाँ पे स्टॉक है, हैंडल बार में कुछ भी चेंजेस नहीं किया गया है। अगर मैं बात करें इसके इंडिकेटर्स वगैरह के बारे में तो आप लोग भी इसके क्लियर इंडिकेटर्स देख सकते हैं कि अभी यहाँ पे उतना ज़्यादा विजिबल नहीं, जो आपकी प्लास्टिक स्टाइल के जो यामा के इंडिकेटर्स आते थे वो यहाँ पे अभी नहीं लगा है, वो कंप्लीटली यहाँ पे इन्होंने रिमूव कर दिया। तो इंडिकेटर्स फिलहाल इस बाइक में मुझे तो कहीं नहीं दिख रहा है। हालांकि इस बाइक में थोड़ा बहुत अगर हम लोग साइड मिरर्स का भी लगाते तो बाइक और भी अमेजिंग लगता और इसका लुक भी आप लोग क्लियरली यहाँ पे देख सकते हैं। तो सो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग को ये एक Modified Yamaha FZ पसंद तो ज़रूर ज़रूर आया होगा और कुछ ना कुछ तो आपने इससे सीखा ही होगा। अगर कुछ भी सीखे हो, मज़ा आया देखने के लिए तो यार लाइक कर दीजिएगा, मज़ा नहीं आया तो डिसलाइक कर दीजिएगा, फ्री है दोनों। और अगर आप सभी लोगों को मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं तो मेरे चैनल को आप लोग प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, क्योंकि मैं अपने चैनल में आप सभी लोग के लिए अच्छे से अच्छे कंटेंट लेके आता हूँ। जितने भी बाइक मॉडिफिकेशन रिलेटेड कंटेंट है आप सभी को मेरे चैनल में डेफिनेटली देखने मिलेगा। आप लोग एक बार मेरे चैनल में विजिट करिए, पसंद आए तो ही यहाँ पे आप लोग सब्सक्राइब करके जाएगा। तो आप लोग यहाँ पे इस वीडियो के थ्रू ये जरूर जान सकते हैं कि अगर आपको बाइक में फुल्ली कस्टमाइजेशन नहीं कराना है, अगर थोड़ा भी कस्टमाइजेशन कराना है तो आप लोग कुछ इस तरह का अपनी बाइक को लुक दे सकते हैं। जैसे कि इन्होंने जितने भी यामाहा के प्लास्टिक वाले पार्ट्स है सब कुछ रिमूव किया है और एक शुरुआत से इन्होंने पीछे का फ्रेम बनाया, सीट बनाई, फ्यूल टैंक बनाया, पीछे का जो सस्पेंशन सेटअप है, जो मोनोशॉक सस्पेंशन सेटअप है, एक ऊंचाई देने के लिए उसका उस उस पर भी मॉडिफिकेशन किया गया ताकि बाइक आपकी बाइक थोड़ी ऊंची हो जाए। और उसके अलावा इस बाइक में मोटा मोटी और ज़्यादा कुछ यहाँ पे चेंजेस नहीं है। तो आप सभी को एक ना एक डेफिनेटली आइडिया लग गया होगा कि अगर मैं अपनी बाइक को कस्टमाइज़ करना चाहता हूँ तो कुछ इस स्टाइल में भी डेफिनेटली करा सकता हूँ। सो दोस्तों प्लीज़ आप सभी लोग का फीडबैक देना ज़रूरी है। आप लोग प्लीज़ फीडबैक मुझे ज़रूर बताइएगा आप सभी को ये modified Yamaha FZ as a street track scrambler style में कैसा लगा। प्लीज़ हो सके तो इस वीडियो को आप लोग शेयर भी कर सकते हैं और मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thanks for watching, enjoy.